विश्वे युवा काउशल दिवस पर सभी युवा साथियों को बहुत बहुत शुब कामना है। दुसरी बार है जब करोना महामारी के बीच हम ये दिवस मना रहे हैं। इस वैस्विक महामारी की चुनोतियों ने वर्ल यूथ स्किल्डे की एहमियत को कई गुना बढ़ा दिया है। एक और बात जो महत्वपून है वो ये कि हम इस समय अपनी आजादी के 75 वर्ष का पर्व मना रहे हैं। 21 सदी में पैदा हुए आज के युवाँ भारत की विकास यात्रा को आजादी के 100 वर्ष तक आगे बढ़ाने वाले हैं। इसलिए नई पीडी के युवाँ का स्किल डेवलेप्मेंट एक राष्ट्रिय जरुरत है। आत्म निर भर भारत का बहुत बड़ा आधार है। बीते छे वर्षों में जो आधार बना जो नए संस्थान बने उसकी पूरी ताकत जोड़कर हमें नए सिरे से स्कील इंडिया मिशन को गती देनी ही है। साथियों, जब कोई समाज स्कील को महत्व देता है, तो समाज की अब स्किलिंग भी होती है, उन्नती भी होती है, दुनिया इस बात को बख्वी जानती भी है, लेकिन भारत की सोच इससे भी दो कदम आगे की रही है। हमारे पुर्वजों ने स्कील्स को महत्व देने के साथ ही उन्होंने इसे सलिप्रेट किया, स्कील्स को समाज के उल्लास का हिस्सा बना दिया। आप देखिए, हम विजिया दस्वी को सस्त्रपुजन करते हैं, अक्षय तृतिया को किसाम, फसल की, कुरुशी यंत्रों की पूजा करते हैं, भगवान विश्व कर्मा की पूजा तो हमारे देश में हर स्कील, हर सिल्प से जुड़े लोगों के लिए बहुत बड़ा परवरहा है, हमारे हाँ सांस्त्रों में निर्देश दिया गया है, विवाह दिशू, यज्यशू, ग्रह आराम विधायके, सर्व कर्मसू संपुज्यो, विश्व कर्मा इती सुर्तम, अर्थात, विवाहो, ग्रह प्रवेशो, या कोई और यज्यकार्या, सामाजिक कार्या हो, इसमें भगवान विश्व कर्मा की पूजा, उनका सम्मान जरूर किया जाना चाहिए, विश्व कर्मा की पूजा, यानि समाज जीवन में अलग-अलग रचनात्वक कार्य करने वाले, हमारे विश्व कर्माओं का सम्मान, स्कील का सम्मान, लकडी के कारीगर, मेटर्स का काम करने वाले, सफाई कर्मी, बगेच्य की सुन्दरता बढ़ाने वाले माली, मिट्टी के बरतन बनाने वाले कुमार, हाथ से कपड़ा बुनने वाले बुनकर साथी, ऐसे कितने ही लोग हैं जीने हमारी परंपरा ने विशय सन्मान दिया है महा भारत के भी एक स्लोग में कहा गया है विश्व कर्मा नमस्तेस्तु विश्वात्मा विश्व संभव अर्थात जिनके कारण विश्व में सबकुछ संभव होता है उस विश्व कर्मा को नमस्तेस्तु विश्व कर्मा कहा ही इसलिए जाता है क्योंकि उनके काम के बिना स्किल्स के बिना समाज का अस्तित्व ही असंभव है लेकिन दुर्भाग्य से गुलामी के लंबे कालखंड में स्किल्ड डेवलप्मेंट की व्यवस्ता हमारे सोशल सिस्टिम में हमारे एजुकेशन सिस्टिम में दीरे धीरे कमजोर पड़ती गई साथियों एजुकेशन अगर हमें ये जानकारी देती है कि हमें क्या करना है तो स्किल्ड हमें सिखाती है कि वो काम वास्विक स्वरूप में कैसे होगा देश का स्किल इंडिया मिशन इसी सच्चाई इसी जरुरत के साथ कदम से कदम मिलाने का अभ्यान है मुझे खुसी है कि प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना के माध्यम से अब तक सवा करोड से अधिक युवाओं को ट्रेनिंग दी जा चुकी है साथियों मैं एक और वाक्य के बारे में आपको बताना चाहता हूँ एक बार स्किल डेवलप्मेंट को लेकर काम कर रहे कुछ अफसर मुझे मिले मैंनों उनसे कहा कि आप इस दिशा में इतना काम कर रहे हैं क्यों न आप ऐसे स्किल्स की एक लिस्ट बढाएगे होगी जब उन्होंने सरसरी नजर से लिस्टिंग की तो ऐसी 900 से जादा स्किल्स निकली जिनकी हमें अपनी आवश्यक्ताओं के लिए जरूरत होती हैं आप अंदाजा लगा सकते हैं कि स्किल्स डेवलप्मेंट का काम कितना बड़ा है आज यह जरूरी है कि लर्निंग आपकी अर्निंग के साथ ही रुके नहीं आज दुनिया में स्किल्स की इतनी डिमांड है कि जो स्किल्स होगा वही गुरो करेगा यह बात व्यक्तियों पर भी लागू होती है और देश पर भी लागू होती है दुनिया के लिए एक स्मार्ट और स्किल्न मेंट पावर सॉल्यूशन्स भारत दे सके यह हमारे नवजवानों की स्किल्लिंग स्ट्रेटरजी के मुल में होना चाहिए इसको देखते हुए ग्लोबल स्किल्ल गैप की मैपिंग जो की चीज आ रही है वो प्रसंसली के कदम है इसलिए हमारे युवाओं के लिए स्किलिंग री स्किलिंग और अप्स्किलिंग का मिशन अनवरत चलते रहना चाहिए बड़े बड़े एक्सपर्ट्स आज अनुमाल लगा रहे हैं कि जिस तरह तेजी से टेक्नोलोजी बदल रही है आने वाले तीन चार वर्सों में बहुत बड़ी संख्या में लोगों को री स्किलिंग की ज़रुत पड़ेगी इसके लिए भी हमें देश को तयार करना होगा और कोरोना काल में ही हम सबने स्किल्स और स्किल्ड वर्कफोर्स की एहमियत को बहुत करिब से देखा है मैसूस किया है देश कोरोना से इतनी प्रभावी लड़ाई लड़ सका तो इसमें भी हमारी स्किल्ड वर्कफोर्स का बहुत बड़ा योगदान है साथियों बाबा साब आमबेड कर रहे हैं युवाओं की कमजोर वर्क की स्कीलिंग पर बहुत जोर दिया था आज स्किल्ड इंडिया के जरिये देश बाबा साब के इस दुरदर्शी स्वपन को पूरा करने के लिए भरसक प्रयास कर रहा है उदहान के तौर पर आदिवासी समाज के लिए देश ने गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स यानि गोल प्रोग्रेम शुरू किया है यह प्रोग्रेम पारंपारिक स्कील के ख्षेत्रों जैसे कि आर्ट हो, कल्चर हो, हैंडिकाप्ट हो, टेक्स्टाइल हो इनमें आदिवासी भाई बेहनों की डिजिटरल डिटरेसी और स्कील में मदद करेगा उनमें एंटरप्रेनर्सी ब्यवलप करेगा इसी तरह बनधन योजना के भी आज आदिवासी समाज को नए अवसरों से जोडने का एक प्रभावी माध्यम बन रही है हमें आने वाले समय में इस तरह के अभ्यानों को और ज्यादा व्यापक बनाना है स्कील के जरिये खुद को और देश को आत्मन निरफर बनाना है इनी शुब कामणाओं के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद